हरिओम मेरे प्रिय कन्या राशि के साथियों 23 अक्टूबर 2024 को शिव योग का शुभ संयोग होगा। अचानक धन प्राप्ति आपको। चलिए जानते इस प्रभावशाली लाभकारी दिन और योगों के बारे में। शुरुआत करते हैं रोज की तरह पंचांग से साथियों, उससे पहले हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। 23 अक्टूबर का दिन बुधवार का दिन है। गणेश भगवान, माँ दुर्गा और बुध ग्रह को समर्पित ये दिन चंद्रमा का संचार जो है कर्क राशि में रहेगा, जहाँ पर मंगल ग्रह बैठे हैं। ऐसे में इस दिन चंद्र मंगल की युति बनेगी। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि बनेगी और इस दिन शिव योग, सिद्ध योग और पुनर्वसु नक्षत्र नक्षत्र का शुभ संयोग बना है, जिससे इस दिन का महत्व बढ़ गया है। वैदिक ज्योतिषी के मुताबिक बने रहने शुभ योगों का फायदा कन्या राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में भारी धन लाभ होने से इनकी प्रशंसा को बढ़ाएगा और छोटे बच्चों के साथ मौज मस्ती करते नजर आएंगे। इसके साथ ही आपकी कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति को देखा जाए तो काफी शुभ बनी हुई है, जिससे आज विघ्न हर्ता संकट हर्ता भगवान गणेश की कृपा तो बनेगी ही, साथ ही आज आपके सभी विघ्न शत्रुओं से मुक्ति मिलेगी। इस दिन आपका भाग्य नब्बे प्रतिशत साथ देगा और आपका लकी कलर जो है वो रेड और ग्रीन रहने वाला है। प्रिय कन्या राशि के साथियों, गणेश भगवान आपकी राशि के स्वामी बनते हैं, इसलिए आपको अपने राशि के स्वामी को बलवान करना चाहिए ताकि आपके तमाम कार्य बनते चले जाएं। वीडियो के अंत में हम आपको वास्तु टिप्स देंगे, तो जरूर सुनिएगा। कन्या राशि के लोगों का आज का दिन भाग्य का साथ मिलेगा। आपका मन काफी खुश होगा। कार्य क्षेत्र में परिश्रम की अधिकता रहेगी, लेकिन आय भी बढ़ेगी। आय वृद्धि होगी जिससे मन खुश होगा। आपका मन बौद्धिक कार्य लेखन में लगेगा, आपको उसमें भी लाभ होगा। क्रोध से बचे, क्योंकि क्रोध करने से बुध ग्रह जो है हमारे खराब हो जाते हैं। संतान पक्ष से लोगों से आपको संतुष्ट रहेंगे। आपको रिसर्च के मामले में बेहतर परिणाम प्राप्त होंगे। शाम के वक्त आपकी अचल संपत्ति से भी कुछ आय हो सकती है। रात में आपको परिवार के अलावा भाइयों से पूरा सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही कारोबारियों के लिए मोटा मुनाफा, अच्छी इनकम करने का ये दिन है। नौकरी पेशा जातक अपनी ज्ञान, अपनी बौद्धिक क्षमता के मुताबिक अच्छी जॉब पा सकते हैं, अच्छी सैलरी वाली। लेकिन अगर आप इसी जॉब में संतुष्ट हैं तो आपको नौकरी नहीं बदलनी चाहिए। साथ ही स्टूडेंट्स के लिए दिन अपने ज्ञान में वृद्धि और कुछ बेहतरीन करने का मौका और कुछ अच्छा शुभ समाचार सुनने का मौका भी मिलेगा। साथ ही सीनियर सिटीजन्स के लिए दिन सामान्य रहने वाला है, बस स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सचेत रहे। साथ ही इस दिन वैवाहिक जीवन सुखद बना हुआ, लव लाइफ में थोड़ी यहाँ पर परेशानियाँ हो सकती है, आपको मानसिक परेशानियाँ, चिंताएं हो सकती है, आप ज़्यादा डिप्रेस जा सकते हैं, इस तरह की सिचुएशन बन सकती है अत्यधिक ओवर थिंकिंग की वजह से। इसलिए कम सोचिए, ज़्यादा टाइम अपने काम पे फोकस कीजिए, तो आपको ये सब चीज़ें नहीं देखने को मिलेगी। इस दिन गणेश जी को ध्रुवा अर्पित कीजिए। गणेश जी को जो है बेसन के लड्डुओं का शाम को भोग लगाएं, आपका भाग्य उदय होगा।